हाई गाईस मेरा यूटूब चैनल फैंटसी एपड़ीटी 11 पे आपका स्वागत है आज मैं ड्रीम 11 में फुटबॉल की टीम प्रोवाइट करूँगा जो है इंटरनेशनल फ्रेंडलिस का मैच जो है जापान वसे सकनाड़ा के बीच जो मैच है मैं उसी का ही टीम प्रोवाइट करूँगा गाईस तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ताक देखिए मैं जो भी अपडेट दूँगा जो भी सेजेश्टेट प्लेयर के बारे में बोलूँगा आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो तो गैस यापर पे आज का ये मैच स्टार्ड होंगे चार बच के पाच मिनिट पे यापर पे और यापर से मैच खेला जाएगा डिंका बिंक स्वान स्टेडियम जो यापर से जपन का होम ग्राउंड है और यापर से आज का मैच जापान का कॉन्फिडेंस का भी बूस्ट होंगे तो यापर से थोड़ा सा मैच का प्रिव्यू के बारे में बात करते हैं तो यापर पे होम साइट जापान उनका यापर से जितने का रान काफी ज़्यादा हो चल रहा है क्योंकि लास्ट मैच भी तूर्की को चार दो से हराया था और यापर से अगला जो टार्गेट है अप्सिएशन का नेक्स्ट याड पे उसके आगे इपिपरेशन काफी मैतपून रहेगा उनका और यापर से तूर्की के साथ काफी अच़ग किया था कैई तो नाका मुड़ा ने काफी इंपॉर्टन पिक किया थै यापर से जो आज का ये जापन का मैच यापर से होगा तो यापर से नेक्स्ट वेजडे बे ट्यूनिशे के साथ भी मैच है एक फ्रेंडली मैच तो यापर से वाल कप कौलिफाइंग कैम्पिंग भी यापर से मकाओ के साथ है नेक्स्ट मांथ पे तो काफी अच्छा उनको बूस्ट मिलेगा, काफी अच्छा पैक्टिस उनको कर सकता है यापर से कनाडा भी यापर से मिक्स डिसल्ट है उनका क्योंकि कौन काफ आफ जो गोल काप कैम्पिन था जुलाई में हुआ था जिन में से दो-दो से अमरिका के साथ ड्रॉ करने के बाद पिनल्टी में जाके हार गया था ये टीम और यापर से ये विजिटर केनाडा के पास भी एक मौका है जैसे कौन काफ नेशनल्स लिग के क्वाडर फाइनल है निक्स मांथ पे तो उनका भी काफी अचा प्रिपरेशन होगा जापान जैसे टीम के साथ खेलने से तो गाइस यहापर से जापान वसस कैनाडा के बीच जो मैच रहेगा 4 बच के 5 मिनीट पे और यापर साचका मैं स्टार्ट करेंगे यापर पे जापन के बाद यापर से उजाका स्टार्ट करेंगे गोलकी पर पे डिफेंडर तानी गूची रहेंगा इतो रहेगा मचीरा रहेगा और माईकूमा रहेगा यह चार डिफेंडर स्टार्ट करेंगे इन में से तानी चोइस रहेगा और इतो अच्छाइज रहेगा दो स्ट्राइकर पर रहेंके फुरुशाशी और कुबो ये काफी अच्छा च्ट्राइकर है स्ट्राइकर रहें और घोड़न notifiedija और और विटोージा इनमेंसे विटोडिया क्काफी चोईस रहेगा उसके बाद जॉनाथन ओस्टोरियो, एस्ट्रोकिव, इस्माइल कोन और चुन्रोरी स्टार्ट करेंगे इनमें से स्टाडियो और ऑजोरियो काफी बड़िया चोईस रहेगा दो स्ट्राइकर रहेंगे साइल लारीन और जॉनाथन डेविट दोनों ही काफी बढ़िया स्ट्राइकरे जिनमें से थोड़ा समय आगे रखूंगा जॉनाथन डेविट को यहापर से की प्लेयर्स में काफी इंपोर्टन पीग रहेंगे जापान के तरफ से तानी गूची, इरोकी इतो, नाका मूरा, तनाका और फुरुशाशी काफी इंपोर्टन पीग रहेंगे की प्लेयर्स केनाड़ा के तरफ से रहेंगे गोलकीपर बोर्जान, आर्डेकूबे, विटोडिया, ओजोडियो, एस्टोकियो, लारिन और डेवीट, काफी इंपोर्टेंट प्लेयर रहेंगे केनाड़ा के तरफ से तो गाइस, आप में टीम क्रियेट करूँगा, इटरनेशनल फ्रेंड लिस्क मैच, जापन वस्स केनाड़ा के बिल्चो मैच रहेगा, फस्ट यापर से गोलकीपर का जो चॉइस यापर पे रहेगा, मैं यापर पे बोर्जान को पिक करूँगा, आपके पास चॉइस आएग तो, उसके बाद काफी इंपोर्टन पिक रहेंगे यापर पी तो, और यापर पे पिक करूँगा, यापर से माई कुमाई का अच्छा चोइस रहेगा, माचीटा अच्छा चोइस रहेगा, यापर पे जोंस्टन, यापर से मैं विटूरिया को मिली टीम में पिक करूँगा करो लगे तरब से अगर आज का मैच डेविस खेलेंगे काफी अच्छा चोईज रहेगा तोमियासू खेलेंगे तो अच्छा चोईज रहेगा मिडफिलर आप्शन पे ओज़रियों को पीक किया इतों को पीक करूंगा काफी बढ़िया चोईज रहेगा उसके बाद यापड पे नाका मूरा को मेरे टीम में पीक किया है यापड से स्ट्राइकर पे चला आओंगा लाडिन आएगा कूबो आएगा डेविड आएगा काफी बढ़िया चोईज आएगा मैं यापड से कूबो को पीक करूंगा मैं यापड से अभी तक जोनाथन डेविड को पीक किया है डिसेंट पर्फॉर्मेंस की सापसे, लाडी नेक अच्छा चोईस रहेगा, आप इनको ले सकते हो, मैं यहापट पर फुरुशाशी को पिक करूँगा, मिट्फिलर आप्शन पर यहापट से यहोड़े खिलारी की, मीना मीनो का सफसेच ही उड़ा सकता है, अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है, एन्डो भी सफसेच हो उड़ा सकता है, तनाका को मेरे टीम में पिक करूँगा, यह रहेगा अभी तक मेरा टीम, Captain Vice Captain का जो Section आएगा काफी important आएगा Kubo, Ito यहापट पर नाकामूरा पिछले मैच में काफी बढ़िया खेले थे David, Furusasi काफी आच्छा चोइस रहेंगे Captain Vice Captain के लिए यहापट से मेरा Captain Choice यहापट पर मैं Kubo को पिक करूँगा और Vice Captain के लिए यहापट पीटो को पिक करूँगा यह रहेगा भी तक मेरा टीम मैं फाइनल टीम अप्डेट कर दूँगा मेरा टेलीग्रम चैनल पर जो डिस्क्रिप्शन पर कॉमेंट बॉक्स पर लिए लिक दिया हुआ है